सवागत जी कवर फिर आप सब दा आज दे सेग्मेंट वेच वड़ी मुलाखात करवान जारेंगे अमरित पाल सिंग जी ना जड़े के हर हफ्ते साड़े को ले थे आगे सांज बारने वखरे वखरे इशू जाते टॉपिक्स दे आज दा विशा जिस्दे बारे गलबात करना चाने है ओ है ग्रिस्त जीवन टुकि अच्छ उतना मन्या गए सिखी दे वेच लेकिन आजकल अचक्र एवी वेख रहा है कि ग्रिस्त नू निदिया भी जा रहरे थे साड़े ही समाच द वेच बहुत सारे ऐसे लोग का गया रह ने दे में जड़ेंके तानो दूर कर रहने व्य॥ा रोच पाथ निए ग्रेस्ट जीवनतों। सिख़् वच ग्रेस्टी की महता है गुरु नानक साहब ने इस कॉंसेट नू क्यों एहमे देती और इसे सम्धत जानकर लेनिया यानी अमृतर पाल संग जीवाइनुजी। जी वह हम ची जान करा इंद ने ने अनल जान कर इंद ने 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 ग्रेष्थ तरम इन गुर्नानक पात्षा ने प्रवान्ता दिर ते उपान्ता दिती जे असे घ्रेष्थ नु चारदा वांगे ते संसार दि रीद बंद हो जाएग्या जे बिया। चल दे रख दे नाल नाल, एक ऐसा सिदान दे दता, जिड़ा है ग्रेस्त तरम, वाव ग्रेस्त विच रंदिया तर्मी हो जाड़ा, जी, असल विच गुरुनानक पातुषाद जी ने अकाल पुर्ख बारे भी इस तरह दी ही संसार नू एक विचारता रा देती है, ग्रेस्त जी जड़ें वो जंगल पहाड चेनी रंदा, वो पने परवार दे नाल, समाज विच आबादी विच रंदा है, जी, ग्रेस्त दा दूसरा लचन ए है, के ओदे तिया पुर्थरने, ओधी आुलाद है, ग्रेस्ती दा तीसरा लचन ए है, वो अपनी आुलाद वास्ते कर दे पाव उनना दे पोजन रोटी आदख दा प्रवंद कर दा है रब देवी यह तेन लच्छन ने जी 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 ग्रस्ती दा पहला लच्छन है कि ओ जंगल पहार नी पढ़कदा वो कारभणा की समाज विचरन दे ते जिस रबने सानो रहन वास्ते कर देता हुए कि ओ जंग पतलव है सोनी कोठी क्योंकि पंजाबी दा एक रूप है कि जिते आत करनी हो वे शवदी उते डाडा लादता जंगा है असी जमें देख देया माँ अपने बच्छे नो ठादी मेरे बच्छे उठ तेरा मुख तो देयां पर माँ बहुत प्यार वे चोवे माँ आख दी मेर साजनरा निकट खलोईडा मेरा साजनरा ठीक सेखनों वास देती तामी क्या मेरा प्यारा सिख जो दीस है गुर्ष सिखडा मेरा प्यारा सिख उन्हें इसे तरह कोठी मैंने राबदी सोनी कोठी जी राबदा एक कर है एज जग सच्चे की है कोठी सच्चे का वेच वास वा आपाद है तियां पुत्र में राबदा भी यह दूसरा लच्छन है राबदी भी आए ओवलाद है ओआ आप माँ बनेया आप पिता बनेया फिर इस जीओने जन्म लेया हर आपे माता आपे पिता जिन जीओ उपाए जगद दिखाया आप यो ने मां बने के पिता बने के आपने तियां पुत्रना दे वास्ते रोजी रोटी दा प्रवंद करदा है। उन फिकर है अपने बच्चेयां दी रोजी रोटी दी, चिंता है। राबदा भी तीसरा गुण है, कि सो करता चंता करे, जिन उपाया जग। जिनने जगत नो पैदा कीता हूँ चंता करदे संसार दी इस करके वो रोजी रोटी दा भी प्रबंद करदा है। असी रबदे बचे हां वो साड़ी पालना कर रहा है। इस सारी दुनिया दे जीव जन तू पशू पंची पेड़ पोदे इस सारी तेरे परवार दा आंगने। इस सारा तेरा परवार है इस करके तू सफल ग्रेस्टी है। मोहन तू सुफल फलेया सन परवारे। पाव तू सुफल हैं सारा संसार तेरा परवार है। साथगूर करने लोगे भी गालि मुकाव। जरी बाढ़ करने शार तो Anda बढ़ा थि तू बढ़ है। जरी आंगनम्ने शाओव जेश्टी है। जरी जरी है। जरी जरी हम सékहाथेआ को परवार थिंसे असिधे बाभाशつ्टी है। ग्यानन में घ्यान अर्ट्यानन में त्याने गूष सगलतरम में गरिश्त परधान है उन्छेस तर्ममें लिए रबवी गरिश्ती गुरु सेमान भी ग्ष्ती शीक नोधात उननले भी गरिश्ती बनकर रहने जे उस तरम दिएここ कोई विहंगम जटी आके कहें मैं आगू हां जी अगूते दूर ओते सिक तरमदा मेंबर भी नी बढ़े या पर पैसर बिल्कुल तुसी सही किया लेकिन अफसोस के अज एही चीज बहुत ज़्यादा परचलत हो रही है कि जड़ा अपने अपनों बहंगम खुआ रहे हैं एक है कि के जी मैं ता सि अज़िछ बड़े ने बौहादे जाने जन्हों के बहुत ज़ादा मांता लूका वैं देती जान दिये गुर्धवाय प्रवन्दा कमेटीया वन भी देती जान दिये एचीज ट्रैस की जान दि बार बार के एना ने देखो जी परवार नों छटके परवार वले पास से ना कि घुर पंगतिया में सिर्व गुरु ना ही मातवाड़ी सामने रख ले हैं कि गुरु सही कहने लगे कि कोई जटी बिहंगम बन के रबनु पास सकता है तो इस तर्तीत जनने भी खुष रहने उस सारे थर्म्हें होने चाहिए क्योंकि बिंद राख जो तरिया पाई जी खुसरे के उना परमगत पाई मैंनो गुरुबाणी दे अर्थ करना गया कोई शर्म नहीं है क्योंकि मेरे गुरु ने गन्हा कहिया ने कि इस तना जती भी हिंगम बढ़िया कोई राब नो मिल सकत है इस तरती दे सारे हिजड़े न पाई नहीं जी उनन तो बारो बार टरका देने नहीं बारो बार टरका देया कर बिंद के सदया ताहीं हीज की बढ़िया देत तरवर सदीव मौन सद ही मरत हैं अंगना अधीन काम क्रोध में प्रवीन एक ग्यान के विहीन चीन कैसे कहता है पर वही कल आगी कि जिते जिस दिवाज घुदग में परवार नहीं जिस अपड़ी उलाद नहीं है अपना पलाद नहीं है वो दूसरे नुप्तर मन रहे जिए मेरे ख्याल बच नहीं इस व्रणों हजएयं गया थे विए सदिया मनदा हो और ये नूशन नहीं पता हो आप प्ता हो उवीजिज रा जनने साध ने नो पुतर ही माड़ रहे ने जिए पुतर इन्हे चंगे ने आप क्यों ने ले आप यह ले ने चाहिए ने डूसरी गाल जिए कले पुतर ही माड़ रहे ने एधा मतलब तिया अधे प्रती उना दिर्श्टी जिडियो ठीक नहीं है और बदकस्मति ए है के सब एक समांता पैदा कर रहा है लड़की ते लड़की देवच इस करके गुरु सेव ने ग्रेस्थी भी बनाया सिखनू आप भी ग्रेस्थी गुरु से बनाने रबनों भी ग्रेस्थी मनेया हाँ ग्रेस्थे विचरंदेया असी जोगी बढ़के रहना है जोगी मने ग्रेस्थे विचरंदेया असी विकारा नरलेप के रहना है, कमल देफोल दी तरह, है में खुरा को चिक्कड चोई लेंदा है, पर चिकड़ो नु पूंदा नहीं है। सबी ji लैं म जुनए पर सी माया तो निरलेप हो की में रेन करने सी कर जैसा थी वग्षोभ कर न Chronवै उदास कर Be के उदास की धी खिरी त्भा की ती विट द्ता ही ती तसी दश्री कुरू शाब ने नहीं ग्रेस्थ जीवन दीते नाल बानी विच्छों ही तुसी जड़े सानुतुखा दसियाने पर हुन गाला इते आंदी के सच्चा सौदय बारे कौन नहीं जान दा असे सुन देंगे यह गुरु नानक साभ इन्नी एहमें दें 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 ग्रेस्थ जीवन नू तो बड़ी हरानी दी गाले कि कई वरी सिखी दे विच्च जदो असी कहने कि गुरु साब दे डड़ा सिधान ते वो तो बिल्कुल ओपन है गये लेकिन असी लोग कई वरी उस दे उल्ट जदो कुछ कर देयां ता फिर ओजड़ी कांट्रडिक्टरी स्टेट्मेंट्स आंदी कर देने कि की हो रहे है और इसी समद्द विच गलबात जो सी कर रहे हैं कि असल विच घ्रस जीवन दी जड़ी महत्ता है जिते एक पासे दा गुरु साब कहरे ने ग्रस जीवन उत्तम जीवन है लेकिन आज साड़े बहुत सारे संत बाबे जड़े ने वह अपने अपनों के लोकां तो मत्हे कवारेने तिनाल ही अह परशार कर रहे ने किसी पर चाहर कर रहे हैं एना कांटडिक्टरी स््टेट्मेंट्स कर लोग क्याइन embracing पर अनुन्नननन ने सुवाल जभाब नहीं ही मिलदा इसीनों मुख रख कि आज दा फाकतन ञागर हाजर हो आगो या वो सच्चे सौधे बारे भी तड़े कुछ शंकावने उन्हों विथू धूर कर देना पाईसा पाई आमरित पाल संग देना जी पाईसा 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 जी ने उन्हा पुखेसाद्वन उलंगर श्काया जिड़े कारबार चाड़े के चूड काने विजूच बैठके त पाई Silence पाई ऻूग Less 13 गिड़े काईसम अपने माददा सी पामे विरुधी माददा सी जी सत्था गुरू पाठशा किसे तो जानली जिछ गैने इसमों के थी ए धिसिरो पाती कम की ते पैली गलि गे किती ka आज में वांगो मीडिया ने ऐ सी जी ते गुग पांट रिशनों गालकेण वास्ते लोग कठे करने पेड़े सन, गुरुनानक सेव रेकी किता, जित्थे लोग के कठे सन, उथे आप चले गए, चाहे ते ओ, हर द्वार दा मिला हुए, पितरा दा, चाहे ओ, कुरुक्षितर सूर्ज ग्रेन दा मिला है, चाहे ओ, जगनात पुरी राथ जातरा मिला है, चाहे हो मक्य का बेविखे मुसल्म वीरान दी जिया रत है, चाहे हो शिवरात्री दा, अचल वटाले दा मिला है, चाहे अपने कर विच ही लोगाने कठे होना सी, जिने उपान देटाएं, सद्गुरु पात्षा ने की किता, उस इकाठ विच आप हाजर होगे, गुरुनानक पात्षाजी ने अगला काम कीता, एक कौतक वरताया, लोगान दात्यान, आपने मल खिच नवास्ते है, हर दवार गए, लोग पूरवनु पानी दंदेने, सद्गुरु पच्छमु देन लग गए, कुरुक शेतर स्वोर्ज ग्रयन दे मौके, सद्गुरु न सद्गुरु पात्षा ने पता है, कि नाल ही चूड काने दे जू देवच, कुछ जती विहंगम साध जिड़े ने, वो बैठे ताप कर रहे ने, ते ताप दा आर्थ ने शरीर नु कष्ट देडा, कोई कंडियां दे उपर चोकडा मारके बैठा हुए है, कोई अगबाल के सरीर नु साड रहे है, ते कोई ठंडे पानी विच्छे कलाब दे पार खड़ाओके ताप कर रहे है, ते पुठा लड़के आ है, सरीर नु पर देयां, इन्ना याद रखियो, सड़ा गुरु है शवद है, गुरुबानी गुरु सेव अपने हथी सानु लेख के दे गए ने, वो देविच एक परसेंट भी शंका नहीं है, बिल्कुर शक नहीं है, साच की वानी नानखाख है, साच सुनाई सी, साच की बिला, पर ज उनना ने लिखिया, सड़ा गुरु शवद है, साखी सड़ा गुरु नहीं है, गुरु शवद आप दे गए ने, साखी अपनी नहीं दे गए, इस करके, शवद बिल्कुल गलत नहीं है, हंडर परसेंट सच है, पर साखी गलत हो सख़ी है, तो कि बाद विच्व मुनु खा नहीं है, इस करके, हर साखी नो पढ़न तो पहला, सान नो गुरु वानी दी कसवटी लाके परखना पहेगा, कि जो गुरु सहीव ने बादे चकिया है, ओह को कोजी कीता है, जे उस तो उल्ट कीता है, अदा मतलब लिखारी ने कोलो लेख देता है, जी, गुरु नानक पा वी दंबड़े भी हो सकने ने, जी ओस जमान ने दी करंसी चालरी होएगी, जो दी कीमत होएगी उस टाम ते, खैर, असी यस मामले वेच नहीं है, हून जे गुरु नानक पात्षा पुखे सादवानू लंगर शिकान गए ने, इदा मतलब ही है, कि गुरु नानक पात्षा पुखे सादवानू लंगर शिकाया उना जोगियां भेहंगमा आदिखनू, इदा मतलब गुरु नानक पात्षा ने अपनी सहमती दे देती, कि तुसी कारबार चाड़े के जाओ जंगला पहाणा चा ताप करो, असी गरस्ती लोग तवड़ी सेवा करो, असी गरस्ती आया करांगे है, ते ती जी एवी विच्छो गाल निकलेगी, कि जड़ा गुरु नानक पात्षा ने वियार प्यांदाल लंगर चलाया थी, और जतियां भेहंगमा वास्ते चलाया थी, ना कि आव लोगा वास्ते है, और ये कॉंट्रेक्ट अगेन हो जन्दी, कि किरत करन जड़ा कॉंसप्ट है ओदे विच्छी गुरु साब ने जड़ा तुसी पिछले प्रोग्रम जे गाल बात कीती जी किरत करना जड़ा एक सद्धान था गया, तो उस सद्धान थे ओल्टी के में हो कुछ कर सकते हैं, दरसल ना सानु एदे पिछे थोड़ा जाके देखना प दूसरी गाल से उना था त्यान खिचना, गुरु नानक साहिव ने की किता, उस था ते डाला सबजियां पोजन परशादे तियार कराए, लंगर तियार कराया, ते लंगर वरतान लगिया, आम लोकानू लंगता चे बठाया, बच्चे तो लेके बजरुग तक हर ग्रीब ल प्रणुक्ता बास ते शुरु हो गया, तिया समय पाला से अन परशादे बच्चया बरशादस, ते बन आ वर सुखे करानू नुझए फिर काBooks पाइल पके मिर्णुक्ता। कि आना लोक लाइनाच लगे हो इने लंगर शाकरे ने लंगर के नहीं लाया है क्योंकि बे मौसमा तांकर के ब्रह्मन केंदा उदासी मैं तानु तरीक कड़के दमांगा ए जड़े देन हुंदे ने पुर्बावले ओशुबंदे ने पुर्बान उपड़े करो अगे पिछे ने पर उदा कोई पुर्ब भी नहीं सी इस नातनमादा उन्हा के जोगिया ने पुछया भी यह लंगर के नहीं लाया है किसे ने दस्याएगा उस जमाने देवचे जहोजी गालबात होई होएगी सी सोच सकते हैं किसे ने क्या आएगा कि जड़ा मैता कल्यान दा सपटवा पुछया ने लाया नंगरा उन्हा सोचा कोई जवान आगनी होएगा पुछया किते ने कर लगे हो रहे हैं गुर्णानक पात्षा बड़ी छोटी उमर सी वह हरान हुए गुर्णानक पात्षा को लाया क्या लगी है बच्चे तुम्हें लंगर लाया ना बड़ा तेरे को पैसे को आए तेरे पिता जुनु पता है तुम्हें लंगर लाया बठाए तेनु किन्हें सिख्या देती है के गरीब लोडवांद पोखे लोगा नुन अंगर शकाइदा हुंदे जी गालकी गालरेड पई जीडी गुर्णानक पात्षा चांदेशी गुर्णानक पात्षा पात्षा ने ओ स्वाल कीते उना जुगियानू जीडे आज तक किसे करन दी जुरूत नी सी किते। गुर्णानक पात्षा ने पहला स्वाले कीता कि तुसी कुई पाप कीते ने ? थे लंगी जी नहीं, एसना क्यो पूश रहा हुं ? साथगरू केलना के ताह पूछिया है वी तो आड़े माता-पिता ने पाप की ते होनगे, उन्हों नुICK ठोकरां कान टे चदकी आगे हो22-24 क्योंकि बजरॉ कि जूसकि माता-पिता ते बच्छनुंवे, बढ़ा पिच आसबहilia हो ते तुसी उनानों बड़ा पे ठोकरा खाणते छड़की आए हो जुरूर उनाने पाप कीते होंगे के तुसी सजा दे रहे हो कहलेंगे नहीं नहीं साड़े माता पिता थे बड़े चंगे सन रोक दे रहे शरीफ लोग सद्गुरु कहने लगे फिर कर क्यों छड़की आए है गुरुनानक पाथशा कहने लगे कि फिर तुसी करदा त्याग क्यों कीता उना अपनी छाती ते हाथ मार के बड़े मान नाल किया के असी ग्रेस्ट त्याग आए है सथ गुरु पाठशा करने के तुसे कुछ पाप केते ने कहने कि नहीं यो क्यों पूश रहे हूँ गुरुनानक पाठशा करने सबादेनार को क्यों कर देता है। करना आनक पात्षा के अच्छा था आप दो गदेकर ंसे समझगे। फिर जूर्ड ती वड़े माप्योंने पाप किते हों लगे… क्योंकि अ वाधा पिता थे बैच्के नरु पाल पोस के बड़ा कर देने तदे अथे बड़ा पहें दा आसरा बने। जी तोड़े मापयों ने गल्त काम की ते हों लगे जड़ा बड़ा पे जोनों कार विच ठोकरां खानते चाड़े के आए हूँ उसाद के लगे जिने साड़े ते माता पिता बड़े चंगे सान शरीफ लोग सान साद गूल पार्षा के लिए अच्छा ठोड़ी पत्तनी घोड़े बच्चे उनना चाती ते हात्वमारके किया बड़े माणना असी अपनी पत्सीच भच्चे त्यागाई है साद गूल के लगे बड़ी परापती जिद्धीत है क्यों त्यागाई हूँ किया लगे इस करके त्याग आयां क्योंकि ग्रेस्त जड़ा कीड़ें मकोड़ें दे नगरी जिजला दाकर असी ना ग्रेस्त जिजला कीड़ें मकोड़ें दे नगर जो सी बाह लाग दे आज़ाद हो गए जी सद्गुरु कहलें कि ठीक पर ग्रेस्ट चाटे के जीवन चल दा नहीं है एस शरीर दो तेन टैम पोजन मंग दे रूटी के तो खाने हो सद्गुरु कहलें कि रूटी नहीं बंदी कपड़ भी चाहिए देने जी कल ग्रेस्टिय नहीं करो जाके मंग लिए नहीं सद्गुरु कहलें कि ठीक और मेरा आखरी स्वाल जी एद शुब जड़ा तुसी जपताप कर रहे हूं बंदगी तपस्या कर रहे हूं एदे पस्दिया नो दियोंगे जो आखरी सुनी और जोगी कुछ पर गे कि हिस्सा सडिक माई सडिक तपस्या मसी किसे दुझी नू इसा क्यों देए जी सद्गुरु करना कि फर एद दू बड़ा जुलम होर की वह सगदा है जिनना नो तुसी माड़ा किया एदेज ने कीडे मु पाथशा ने पंगरनाथ न भी कही सी जी पाई गुर्दास जी ने गल कही कि नानक आखे पंगरनाथ तेरी मां कुछ जी आही पांड़ा तोय न जाते हो पाई कुछ जी फुल सुड़ाई हुए अतीत ग्रिस्त ताज फिर उन्हों कह कर मंगन जाई जिनना कार चड़या उन कि करिये गुर्णानक पाथशा कर लगे तुसी आप अपनी कराच जाओ जी जे तवा डाही तरम चंगा सारे मान लेन ते दुनिया दी रीत खातम हो जाएगी तुसी अपनी बुजुर्ग माप्योदी सेवा समाल करो पहला उना चुरभ देखो फिर अपनी पतनी अपनी पालपोस के बढ़ा करो किसे ने तुआ नू पाड़े तुसी अपने बच्चे पालपोस के बढ़ा करो राइग संसार दी पर पारना पड़ो दो रूटिया तुसी अपनी ली निकमा सगदे दुनिया नू की दोंगे दसानु आवा दे किर्थ करो ग्रीब रोडवन दू ब रोगरी तुरिया जिए आज भी पंजाब इंगलेंड विच बड़े संत्रेन परवार ने जिडे ग्रेस्ट विच ने एक गुरुनानक पाठ्षा दे ग्रेस्ट विच पाई होई संत्रेन साद ने आज तक ग्रस्तियों के गुरुनानक दे सिख्षी कमा रहे बहुत गूब स्वाज पाई साभ ने जिस सिधान तक तोर दोते साड़ेनल गालबाद कीती है ग्रेस जीवन दे संबंद विच गुर्बानी विच्छों के जड़िया तुका इनाने पढ़िया ते नाल गुरु नानक साभ दे सिधान जोड़या इस अनुसपश तोर दोते है उजागर करदा है इस गालदू के सानु पता होना चाहिए कि यसी सिर्फ अक्का मीट के ही साख्यां पेच्छेता नहीं चाल रहेगे ग्रेस जीवन उत्तम जीवन है जेकर कोई भी आके इस तो सानुसाइड लाइन करदा है तैस दा मतलब है कि गुरु दिस सिधान दे उड़ चल रहे है को एमिल रही हरपरीत अटकाल टीवी डाट कॉम फिर मुलाकात होएगी तक गुड़ बाई